Hello traders, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं मोहम्मद सुहेल। अगर आप पहली बार यूट्यूब चैनल पे आए हैं, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, ईजी माई ट्रिप पे मैं फ्रेश बाइंग काफ़ी बार दे चुका हूं, ठीक है। जुलाई सिक्स को दिया था, उसके बाद मैं वीडियो अपलोड करके बताया था कि नेक्स्ट टारगेट्स क्या होने वाले हैं और हमारे एंट्री के अकॉर्डिंग स्टॉक के अंदर यहाँ पे टारगेट पहला लग गया, उसके बाद दूसरा टारगेट नहीं लगा। फिर भी मैं क्या बताया आप सभी को कि स्टॉक के अंदर अगर ये जो लेवल है फिर से देखने को मिले, आप एंट्री ज़रूर लेना। पर थोड़े सब्सक्राइबर हमारे ऐसे भी हैं यहाँ पे एम ए सी डी का प्लस लेवल का क्लबिंग जाते हुए डर रहे हैं कि स्टॉक गिर जाएगा, स्टॉक के अंदर हेवी सेलिंग आएगा, सोहेल भाई सजेस्ट करो स्टॉक में होल्ड करें या एग्जिट करें। दोस्तों, ये एम ए सी डी, ये आर एस आई, ये जो मैट्रिक्स सीरीज ई एम एस use करते हैं ना, ये बस हमारी एनालिसिस के कंफर्मेशन के लिए यूज़ करते हैं। टोटल हंड्रेड परसेंट एनालिसिस जो होता है वो हमारे कैंडल चार्ट पे ही हो जाता है, पर वो हमारी एनालिसिस के हिसाब से जाएगा नहीं जाएगा उसका कंफर्मेशन है नहीं है, वो हम लोगों को एम ए सी डी देखने से लगेगा। अब एम ए सी डी को छोड़ दो, कैंडल देखो, कैंडल क्या बोल रहा है पहले वो देखो। कैंडल यहाँ पे क्या बोल रहा है, सिंपल है, स्टॉक के अंदर प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल से हम लोगों को रिजेक्शन देखने को मिला। रिजेक्शन पॉइंट भी देखो यहाँ पे मार्क करता हूँ, ये वाला लेवल एग्जैक्ट ये वाले लेवल से स्टॉक के अंदर सेलिंग आया। अब जब यहाँ पे सेलिंग आया तो स्टॉक में ब्रेकआउट लेवल कहाँ पे है, स्टॉक में ब्रेकआउट लेवल यहाँ पे है। अभी स्टॉक ये लेवल को क्या ब्रेक कर रहा है, नहीं कर रहा है। यहाँ पे ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे ब्रेक नहीं किया, यहाँ पे फिर से ब्रेकआउट दिया। अभी ज़्यादा से ज़्यादा गलती से गलती भी स्टॉक अगर लेवल ब्रेक कर रहा है तो स्टॉक का जो लो लगेगा ये लगेगा। अगर स्टॉक में एवरेज आउट होगा तो ये लेवल अगर ब्रेक करेगा तो एवरेज आउट होगा, वरना तो एवरेज होगा ही नहीं स्टॉक के अंदर, डायरेक्ट टारगेट पे हम लोग बैठेंगे। यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट का ब्रेकआउट हम लोगों को देखने को मिल रहा है और जो ब्रेकआउट है ट्वेंटी फाइव ई एम ए के पास है। अगर कल यहाँ कहीं पर भी ग्रीन कैंडल क्लोज कर दिया तो रैली देखने को मिलेगा टू हंड्रेड लेवल ब्रेक करते हुए। और दूसरा स्टॉक में यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है, यहाँ पे देखो, यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस लेवल है दोस्तों। जब तक ये रेसिस्टेंस लेवल ब्रेक नहीं करता स्टॉक के अंदर हैवी बाइंग नहीं आएगा। और यहाँ पे भी अगर आप देखेंगे प्रीवियस टाइम भी इसी पॉइंट से स्टॉक रिजेक्ट हुआ था, दिख रहा है। अब इस बार इसका new breakdown level strong resistance level यही है। अगर एक बार स्टॉक एक ही बार आइए, चाहे वो अगले महीना हो, इस महीना हो, कौन से भी महीना हो, अगर स्टॉक ये वाला लेवल ब्रेक करके 43.47 ऊपर के तरफ ग्रीन कैंडल कहीं पर भी क्लोज कर रहा है, पूरे टारगेट लगेंगे, स्टॉक अबव 50 प्लस जाएगा। पर स्टॉक ये लेवल ब्रेक नहीं कर रहा है, क्योंकि इसको ही पता है कि अगर मैं इसको ब्रेक करूंगा तो मुझे ऊपर जाना पड़ेगा। तो मैं सो सजेस्ट करूंगा कि स्टॉक में होल्ड करो, पैनिक वाली बात नहीं है। स्टॉक में अभी भी एंट्री ले सकते हो क्योंकि मेरे एंट्री पॉइंट के पास स्टॉक है। और टारगेट में आप लोगों को आपका 5%, 10%, 18% एंड 22.5% के टारगेट काफ़ी जल्दी ही देखने को मिलेंगे दोस्तों। यही था मेरा लेटेस्ट अपडेट easy My Trip पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching my video.